अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है kidney problems and cure. Lecture को स्टार्ट करने से पहले मैं बताती चलूँ कि आप मेरे CHANNEL को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। तो आज हमने किडनी के बारे में बात करनी है। जैसे कि मैं अपने प्रीवियस टॉपिक में, जैसे कि आपको याद हो, बेसिक नॉलेज जो है किडनी और उसके स्ट्रक्चर और उसके यूनिट के हवाले से आपको दे चुकी हूँ कि हमारे पास किडनी जो हैं उनका स्ट्रक्चर, उनकी शेप, उनका साइज़ और साथ में उनका यूनिट जो कि नेफ्रॉन होता है, जो बेसिक स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट होता है किडनी का। तो आज हमने किडनी के प्रॉब्लम्स को जो है उसको एक्सप्लेन करना है और साथ में उनके जो है क्योर को डिस्कस करना है। तो हमारे पास जो मेजर और बहुत कॉमन किडनी प्रॉब्लम जो है वो हमारे पास है किडनी स्टोन्स। कुछ अनयूजुअल सिचुएशंस जो हैं वो हमारे किडनी फंक्शंस में जो है राइज हो जाती हैं, जिसकी वजह से हमारे पास किडनी स्टोन्स बनते हैं और ये एक मेटाबॉलिज्म की डिस्टर्बेंस की कॉज है। किस तरह कि हमारी बॉडी में जो है स्टोनी मटेरियल्स जो हैं वो किडनी में जब फाउंड होते हैं तो इस चीज़ से हमें पता लगता है कि किडनी स्टोन्स हमारी बॉडी में मौजूद हैं, जो काफ़ी सीरियस कॉम्प्लिकेशंस या ऑब्स्ट्रक्शंस, इन्फेक्शंस कॉज करते हैं हमारी बॉडी में। और ये स्टोन्स डिफरेंट केमिकल नेचर के होते हैं। ये जो हमारे पास स्टोन्स हैं ये हमारे पास डिफरेंट केमिकल नेचर के होते हैं, मींस के स्पेसिफिक उनका जो है नेचर होता है और ये बनते हैं मेटाबॉलिक डिजीज़ेस की वजह से। मींस के हमारी बॉडी में जो स्टोनी मटेरियल्स हैं वो हाइपर कैल्सीमिया की वजह से भी कॉज कर सकते हैं। ये भी हमारे पास एक मेटाबॉलिक डिजीज़ है, यानी कि मेटाबॉलिक डिस्टर्बेंस। इसमें हमें जैसे कि ये टर्म इंडिकेट कर रही है हाइपर कैल्सीमिया, मींस कि कैल्शियम का ब्लड लेवल ज़्यादा हो जाना। हमें पता है कि कैल्शियम हमारी जो है ब्लड में मौजूद होता है तो उसका हमारी बॉडी में एक, एक लेवल में मेंटेन रहना भी ज़रूरी है। अगर हमारी बॉडी में ज़्यादा कैल्शियम जो है प्रोड्यूस होगा तो हमारा सिर्फ मेटाबॉलिज्म जो है वो डिस्टर्ब नहीं होगा, बल्कि हमारे जो सेल्स हैं उनमें रिएक्शंस जो हो रहे होते हैं वो भी डिस्टर्ब होंगे। तो हमारी बॉडी में जो हाइपर कैल्सीमिया है ये भी एक कॉज है, मींस के कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है किडनी स्टोन्स का। नेक्स्ट हमारे पास जो दूसरा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है वो है हाइपर ऑक्सलूरिया। जिस तरह हमारे पास हाइपर कैल्सीमिया था उसी तरह हाइपर ऑक्सलूरिया भी हमारे पास सेकंड कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है और ये भी इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, जैसे कि टर्म में हमें पता लग रहा है कि ये हाई लेवल ऑफ ऑक्सलेट्स हैं। ऑक्सलेट्स हमारे पास क्या होते हैं? ये हमारे पास जो हैं ग्रीन वेजिटेबल्स और हमारे पास जो हैं टमाटोज से जो है हमें हासिल होते हैं, टमाटो से हमें हासिल होते हैं। और जब इनका लेवल हमारे ब्लड में हाई हो जाता है तो उससे भी हमारा मेटाबॉलिकल डिस्टर्बेंस जो है वो कॉज होता है और जिसकी वजह से इवेंचुअली हम किडनी स्टोन्स जो हैं हमारी बॉडी में बनना शुरू हो जाते हैं किडनीज़ में, जो फिर सवेयर जो है कॉम्प्लिकेशन जो है वो कॉज करते हैं, जिसकी वजह से इन्फेक्शंस भी होने का जो है वो ख़तरा होता है। अब हमारे पास जो चांसेस हैं किसके, जो कैल्शियम ऑक्सलेट टाइप स्टोन्स हैं वो सेवेंटी परसेंट होते हैं। जो कैल्शियम ऑक्सलेट टाइप स्टोन्स हैं हमारे पास वो सेवेंटी परसेंट जो हैं उनके चांसेस होते हैं हमारी बॉडी में बनने के तमाम किडनी स्टोन्स में से, जबकि हमारे पास फिफ्टीन परसेंट जो हैं वो चांसेस होते हैं कैल्शियम फॉस्फेट टाइप स्टोन्स के बनने में, कैल्शियम फॉस्फेट, जबकि टेन परसेंट हमारे पास जो चांस होते हैं वो हमारे पास होते हैं यूरिक एसिड टाइप स्टोन्स के। मींस के हर जो है स्टोन्स उनका अपना अपना जो है वो रेट होता है, परसेंटेज होती है, किसके ज़्यादा चांसेस हैं हमारी बॉडी में बनने के और किसके कम हैं। तो ये हमारे पास किडनी स्टोन्स थे। अब हम इनके जो हैं ट्रीटमेंट्स देखते हैं, क्योर देखते हैं कि हम इनसे कैसे जो है बच सकते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी में जब ये सॉल्ट्स जो हैं calcium phosphate, uric acid, calcium oxalate type stones, ये हमारी बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाते हैं और जिसकी वजह से ये स्टोन्स की फॉर्म में इवेंचुअली जो है किडनी में जो है हमें नज़र आते हैं, जो सीवियर प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। लिथोट्रिप्सी हमारे पास एक ट्रीटमेंट है। ये हमारे पास एक ऐसा फिनोमेना है जिसमें किडनी स्टोन्स को बाय सर्जरी रिमूव नहीं किया जाता, मींस के विदाउट सर्जरी जो है ये ट्रीटमेंट परफॉर्म किया जाता है। किस तरह कि इस वजह से इस ट्रीटमेंट को हम non surgical treatment of kidney stones भी कहते हैं। ये एक ऐसी टेक्निक है जो हम यूज़ करते हैं in order to break the stones. जो हमारी किडनी में स्टोन्स प्रोड्यूस होते हैं, हमारी किडनी में भी हो सकते हैं, यूरेटर में भी बन सकते हैं हमारे स्टोन्स, और हमारे पास गॉल ब्लैडर में भी स्टोन्स जो हैं वो बन सकते हैं। तो डिफरेंट मेथड्स हैं इस टेक्निक को जो है करने के, और सबसे कॉमन हमारे पास जो मेथड है इस टेक्निक को परफॉर्म करने का वो है एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल Shock wave lithotripsy means के इसको परफॉर्म करने के लिए जो है हाई कंसंट्रेशन की एक्स रेज या अल्ट्रासाउंड वेव्स जो हैं हम बॉडी को फ्रॉम एक्सटर्नल जो है बॉडी के वो देते हैं, जो मशीन के थ्रू डायरेक्ट किया जाता है आउटसाइड द बॉडी, किस जगह पर जहाँ पर किडनी के स्टोन्स जो हैं वो बने होते हैं। ये शॉक वेव्स जो हैं ये स्टोन्स को ब्रेक कर देते हैं इनटू टाइनी पीसेस और सैंड। मीन्स के ये हमारे पास जो ये वाला मेथड है ये किडनी के स्टोन्स को ब्रेक कर देता है इनटू टाइनी पीसेस या सैंड, सैंड की फॉर्म में कर देता है ताकि ये यूरिन के ज़रिए इजीली बॉडी से डिस्चार्ज हो सके। असल में इसका मकसद ये होता है कि हमें श-, हमारी जो बॉडी है उसके उस पोर्शन में जहाँ पर इंटरनली किडनी के स्टोन्स प्रोड्यूस हुए हुए हैं उधर शॉक वेव जो है वो दी जाए फ्रॉम द मशीन, ताकि जो किडनी स्टोन्स हैं वो टाइनी पीसेस या सैंड की फॉर्म में ब्रेक हो जाएं, ताकि वो यूरिन के ज़रिए आसानी से हमारी बॉडी से रिमूव हो जाएं। क्योंकि सॉल्ट जो हैं जो डिफरेंट केमिकल नेचर की हमारे पास होती हैं वो वहाँ पर एक्यूमुलेट हमारी किडनी में होना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से आखिर में वो स्टोन्स की जो है वो शेप जो है वो अडॉप्ट कर लेती हैं, जिसकी वजह से उनका बॉडी से पास आउट होना ये बहुत ही डिफ़िकल्ट बात है, जिसकी वजह से लिथोट्रिप्सी एक ऐसा मेथड है जो विदाउट सर्जरी परफॉर्म किया जाता है और इसमें हमारी बॉडी से किडनी रिमूव्स जो हैं, अ, आसानी से हो जाती हैं विदाउट एनी सर्जरी। इसीलिए इसको non surgical treatment of kidney stones भी कहा जाता है। और किडनी स्टोन्स हमारी बॉडी में एक तो किडनी में बनते हैं, यूरेटर में बनते हैं, साथ में गॉल ब्लैडर में भी बनते हैं, और सबसे ज़्यादा किडनी स्टोन्स जो हैं हमारे पास रेनल पेल्विस में बनते हैं। रेनल पेल्विस का मैं बताती चलूँ कि हमारे पास अगर ये किडनी है तो हमारे पास यहाँ डिफरेंट जो है ये किडनी के स्ट्र-, अ, जो है वो स्ट्रक्चर है हमारे पास, जिसमें कॉर्टेक्स है, आउटर सरफेस, और ये हमारे पास इनर मेडुला है, और यहाँ पर हमारे पास जो है कॉनिकल शेप में रेनल पैर-, पायरामिड्स जो हैं मौजूद होते हैं, जहाँ पर नेफ्रॉन्स जो हमारे पास किडनी का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है वो एज अ फ़िल्टर काम करता है, और यहाँ पर हमारे यूरिन, हमारे ब्लड को जो है फ़िल्टर करके यूरिन बनाता है। और यहाँ से जब ब्लड फ़िल्टर हो जाता है और उसके बाद जो हमारे पास जो यूरिन है वो उसकी फॉर्मेशन के बाद सारा यूरिन कहाँ जमा होता है, इस जगह पर, जिसे हम सेंट्रल कैविटी कहते हैं और इसे रेनल पेल्विस कहा जाता है। तो सबसे ज़्यादा स्टोन्स जो हैं इस जगह पर बनने का जो है वो चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो अब हम किडनी फेलियर की बात कर लेते हैं, क्योंकि वो हमारे पास एक लास्ट जो है ऑप्शन बच जाती है जो हमारे पास एंड स्टेज रेनल डिजीज़ेज़ होती हैं, तो हम उसको डिस्कस कर लेते हैं।
वेरियस फैक्टर्स जो हैं हमारे पास रेनल फेलियर जो हैं उस उसकी डिज़ीज़ में कॉज में जो है कंट्रीब्यूट करते हैं, वो क्या हैं? हमारे पास कुछ पैथोलॉजिकल या केमिकल नेचर के फैक्टर जो हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं रेनल फेलियर को कॉज करने में। रेनल का मतलब यहाँ पर किडनी है। किडनी फेलियर को हम डिस्कस कर रहे हैं और इसके फैक्टर्स को देख रहे हैं जो हमारे पास पैथोलॉजिकल और केमिकल नेचर के होते हैं, जो आहिस्ता आहिस्ता प्रोग्रेसिवली हमारे नेफ्रॉन को, nephron the most important structure जिसको मैं बार बार रिपीट कर देती हूँ, जिसको भी मैंने किडनी बनाकर भी आपको रफली दिखाया है कि ये हमारे किडनी में कहाँ पर मौजूद होता है, रेनल पायरामिड्स में। और जो है हमारे पास नेफ्रॉन, ये ये हमारा इसका फंक्शन ही होता है यूरिन फॉर्मेशन। इसका स्ट्रक्चर भी स्पेसिफिकली डिज़ाइन होता है in order to form urine. तो अगर यही डिस्ट्रॉय हो जाएगा विद दिस फैक्टर्स, पैथोलॉजिकल और केमिकल नेचर के जो फैक्टर्स हैं वो नेफ्रॉन को ही डिस्ट्रॉय कर देंगे तो यूरिन की फॉर्मेशन नहीं होगी। यूरिन की फॉर्मेशन नहीं होगी तो हमारे पास जो डिफरेंट नाइट्रोजीनियस वेस्ट हैं वो हमारी बॉडी में एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएंगे। और नाइट्रोजीनियस वेस्ट में सबसे जो है मेन हमारे पास यूरिया होता है, ये हमारी बॉडी में फिर एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा। और जब लेवल यूरिया का हमारे ब्लड प्लाज्मा में इंक्रीज़ होगा तो ये बहुत सी कॉम्प्लिकेशन जो है वो कॉज करेगा, जिसमें हमारे पास हो जाता है increase in blood pressure, blood pressure इसमें इंक्रीज़ हो जाता है और साथ ही साथ एनीमिया का भी जो है पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। एनीमिया मीन्स के खून की कमी जो है इसकी वजह से हो सकती है। मीन्स कि ये इतना हमारे लिए डेंजरस है और इतनी कॉम्प्लिकेशंस जो है ये कॉज कर सकता है। ये क्यों कॉज कर सकता है? क्योंकि ये फैक्टर्स जो हैं जो रेनल फेलियर मीन्स कि किडनी फेलियर में कंट्रीब्यूशन देते हैं, ये नेफ्रॉन को प्रोग्रेसिवली जो है वो डिस्ट्रॉय करते हैं। ख़ास तौर पे इसके ग्लोमेरुलर के पार्ट को जो डिस्ट्रॉय करते हैं जो यूरिन फॉर्मेशन में काम आते हैं, जिसकी वजह से यूरिन ही नहीं फॉर्म होगा, मीन्स कि नाइट्रोजीनियस वेस्ट हमारी बॉडी से जो है वो रिमूव नहीं होंगे, एक्सक्रीट आउट नहीं होंगे और इसी तरह हमारा नाइट्रोजीनियस वेस्ट जो है एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएंगे। यूरिया और मेटाबॉलिज्म का तो डिस्टर्बेंस हर जगह मौजूद है और यूरिया के ख़ास तौर पर मेनली इसके इंक्रीज़ होने की वजह से हमें टू कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो कॉज हो सकती हैं, जिनमें है ब्लड प्रेशर का इंक्रीज़ हो जाना और साथ में एनीमिया मीन्स कि खून की कमी हो जाना। अब हमने इसका ट्रीटमेंट देखना है कि रेनल फेलियर का हमारे पास क्या जो है ट्रीटमेंट होता है, और वो हमारे पास डायलिसिस है जो कि हम रेगुलरली परफॉर्म करते हैं और आप लोगों ने डेली लाइफ में ज़रूर देखा होगा उन लोगों को जो डायलिसिस जो है उनके ऊपर परफॉर्म की जाती है।
जिनकी टेम्परेरी ये मेजर है, मीन्स कि परमानेंट सोल्यूशन नहीं है और किडनी फेलियर का। लेकिन जो है अब देखते हैं कि डायलिसिस क्या है और इसमें क्या क्या परफॉर्म किया जाता है और किस तरह जो है हमारी किडनी जो है जबकि फेल हो चुकी है तो उसके बावजूद हम किस तरह नाइट्रोजीनियस वेस्ट को अपनी बॉडी से एक्सक्रीट आउट करेंगे। ये हमारे पास हमने डायलिसिस को देखना है कि हमारे पास जब किडनी बिल्कुल फेल हो जाती है और अपने फंक्शन जो है वो परफॉर्म नहीं करती और इसका मेन फंक्शन ही हमारे पास रिमूवल ऑफ नाइट्रोजीनियस वेस्ट होता है, तो हमारी बॉडी से फिर ये नाइट्रोजीनियस वेस्ट जो हैं ये हमारे से डिस्चार्ज नहीं होते हैं, जो सीरियस कॉम्प्लिकेशन देते हैं, पर्टिकुलरली हमारे पास यूरिया। तो हम फिर आर्टिफिशियली जो है पेशेंट का जो है वो ब्लड क्लीन करते हैं by either passing through artificial kidney या पेशेंट के ब्लड को ट्रीट करते हैं हम एब्डोमन से। अब किस तरह ये हमारे पास जो है टू वेज़ हैं हमारे पास ब्लड ऑफ द पेशेंट को क्लीन करने के लिए। हम ट्रीट करते हैं डायलिसिस के ज़रिए ब्लड ऑफ द पेशेंट को और उसको उस ब्लड को फिर क्लीन किया जाता है इन दोनों में से किसी भी मेथड से। इस इन मेथड्स में क्या होता है कि जो वेस्ट है हमारी बॉडी का और हमारे पास एक्सेस वाटर भी इसी में शामिल है, ये ड्यूरिंग द ट्रीटमेंट जो है ये रिमूव हो जाता है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हेल्दी किडनी हमारी बॉडी में फंक्शन परफॉर्म करती है। तो हमने हम देखते हैं कि इसकी कौन-कौन से मेथड है। हमारे पास पहला मेथड जो है वो है हीमोडायलिसिस। दोनों टाइप्स डायलिसिस की हैं, बस हमने डिफरेंट जो हैं इसके वेज हैं। एक आर्टिफिशियल किडनी के तौर पे बिहेव करेगा और एक एब्डोमेन, मींस के एब्डोमेन के थ्रू हम जो है पेशेंट के ब्लड को क्लीन करेंगे। एक हमारे पास हीमोडायलिसिस है और एक हमारे पास पेरिटोनियल डायलिसिस है। अब हमने इन दोनों को डिस्कस करना है कि हम किस तरह इन दोनों डायलिसिस को परफॉर्म कर सकते हैं। हीमोडायलिसिस का मतलब होता है क्लीनिंग ऑफ द ब्लड। इस टर्म का हमारे पास मतलब होता है क्लीनिंग द ब्लड। इसमें हम इन इस प्रोसीजर में हमारे पास क्या होता है कि हमारे पास जो ब्लड है पेशेंट का वो एक मशीन जिसको हम डायलेज़र बोलते हैं उसके थ्रू पास किया जाता है और उस डायलेज़र को हम आर्टिफिशियल किडनी भी कहते हैं। डायलेज़र में जो है एक थिन मेम्ब्रेन होती है जो कि डायलेज़र को टू स्पेसेस में डिवाइड कर देती है और ब्लड हमारे पास जो है पेशेंट का जिसमें काफ़ी वेस्ट मौजूद होता है वो मेम्ब्रेन की एक साइड पर जो है पास करता है, जबकि दूसरी साइड पर डायलिसिस फ्लूइड हम पास करवाते हैं ख़ुद से, ताकि जो हमारे पास ब्लड है उससे सारा वेस्ट और एक्सेस वाटर जो है वो ब्लड के ज़रिए मेम्ब्रेन से होता हुआ डायलिसिस फ्लूइड में चला जाए और इस तरह जो है हमारे पास डायलिसिस फ्लूइड में वेस्ट जाने की वजह से जो हमारे पास क्लीन हो जाता है ब्लड वो हमारी वेन के थ्रू जो है दोबारा हमारी बॉडी में चला जाए।
तो हम इसको डायग्रामेटिकली देख लेते हैं कि किस तरह हमारी बॉडी में जो है पेशेंट की जो बॉडी है उसमें ब्लड को हम क्लीन करते हैं, जिस तरह कि हमारी बॉडी में हेल्दी किडनी जो है अपना रोल परफॉर्म करती है। ये हमारे पास हीमोडायलिसिस है जिसको मैंने यहाँ पर डायग्राम से शो करवाया क्योंकि हमारी बुक में जो है डायग्राम इसकी नहीं दी हुई, तो फिर भी मैं आपको यहाँ पर डायग्राम के थ्रू समझा देती हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ लग सके कि यहाँ पर मैंने ये हैंड शो किया है और यहाँ पर ये आर्टरी से जो है ये ब्लड लिया गया है और ये ब्लड जो है एक डायलिसर मींस के जो आर्टिफिशियल किडनी जिसको हम कहते हैं, जिस मशीन को, उससे पास करवाया है। दूसरी तरफ से हमने यहाँ से डायलिसिंग फ्लूइड दिया है जिसमें हमारे पास इम्पोर्टेंट जो हैं अमाइनो एसिड, ग्लूकोज, जो भी हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है वो उस फ्लूइड में मौजूद हैं। ये इस तरफ से मींस के मेम्ब्रेन की जो है एक साइड से पास करेगा, जबकि हमारा जो पेशेंट का ब्लड है वो हमारी मेम्ब्रेन की दूसरी साइड से पास करेगा, जैसे कि हमारी बुक में लिखा हुआ है। जो पेशेंट का ब्लड है ये थिन मेम्ब्रेन के थ्रू जो कि हाईली पोरस होती है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट डेवलप हो जाता है क्योंकि यहाँ से इन अपोजिट डायरेक्शन हमारे पास डायलाइजिंग फ्लूइड आ रहा है और यहाँ पर हमारे पास ऑपोजिटली जो है डायलाइजिंग फ्लूइड के हमारे पास आ रहा है पेशेंट का ब्लड जिसमें नाइट्रोजेनियस वेस्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है। तो यहाँ पर मेम्ब्रेन जो है वो बहुत थिन है जिसके थ्रू जो है हमारे ब्लड का जो वेस्ट है, एक्सेस वाटर है, वो डायलाइजिंग फ्लूइड में जो है पास करेगा, जबकि डायलाइजिंग फ्लूइड जो है थिन मेम्ब्रेन से हमारे पेशेंट के ब्लड में पास करेगा जिसमें सारे इम्पोर्टेंट जो हैं अमाइनो एसिड, ग्लूकोज, लैक्टेज सब शामिल हैं। और जब हमारा प्योरीफाइंग होने के बाद जब ब्लड क्लीन हो जाएगा तो वो एक ट्यूब के ज़रिए पेशेंट की वेन के थ्रू जो हार्ट की तरफ जो है डायरेक्ट ब्लड को सप्लाई करती है हमारी वेन, तो वो हमारे पास ब्लड जो है वो हमारे पास वेन के थ्रू जो है हार्ट तक पहुंच जाएगा, जिसकी वजह से हमारे जो पेशेंट है उसका ब्लड क्लीन हो जाएगा। तो ये हमारे पास छोटा सा इसका फंक्शन था जो हमारी डायलिसिंग जो है मशीन जो है जिसे हम डायलिसर या आर्टिफिशियल किडनी कहते हैं, जो सेम वही परफॉर्म करती है फंक्शन जो एज अ हेल्दी किडनी परफॉर्म करती है, लेकिन उसका ये स्ट्रक्चर होता है जो कि बिल्कुल हेल्दी किडनी से ऑपोजिट होता है, लेकिन फंक्शन उसका वही होता है जो हेल्दी किडनी का होता है। अब हम डायलिसिस का दूसरी टाइप देख लेते हैं जो हमारे पास है पेरिटोनियल डायलिसिस, जिसमें हम एब्डोमिनल रीजन की पेरिटोनियल कैविटी के थ्रू जो है ब्लड की क्लीनिंग करते हैं। ये हमारे पास पेरिटोनियल डायलिसिस है जो उसी सेम प्रिंसिपल पर जो है वर्क करती है, बस यहाँ पर ये चेंज है कि एब्डोमिनल रीजन में मींस के जहाँ स्टमक है तो ये हमारे पास एक रीजन है एब्डोमेन का, और यहाँ पर पेरिटोनियल कैविटी के अंदर हम डायलिसिंग फ्लूइड जो है उस बॉक्स से डायलिसिंग फ्लूइड जो है वो फिल करते हैं पेरिटोनियल कैविटी में। और यहाँ पेरी पेरिटोनियल कैविटी में इंटरनल लाइनिंग होती है थिन एपिथेलियम की, जिसे हम पेरिटोनियम कहते हैं। वहाँ से जो है हमारा वेस्ट जो है पेरिटोनियम के ज़रिए जो है असेस वाटर या वेस्ट हमारी जो है वो पेरिटोनियल कैविटी में आ जाता है और वहाँ से वो वेस्ट जो है हमारा वेस्ट बॉक्स में चला जाता है। और जब हमारे वेस्ट बॉक्स में वेस्ट जो है सारा जमा हो जाता है थ्रू पेरिटोनियम जो आया होता है, फिर हम उसे बाइंड कर देते हैं ताकि जो है डायलिसिंग फ्लूइड पास करे तो वो वेस्ट बॉक्स से वेस्ट जो है दोबारा पेरिटोनियल कैविटी में ना चला जाए। तो जब हमारे पास वेस्ट सारा हमारा रिमूव हो जाता है तो डायलिसिंग फ्लूइड से हमारे पास जो है फ्लूइड हमारे पास जो है पेरिटोनियल कैविटी में आता है, जो हमारे पेशेंट को जो है हर चीज़ प्रोवाइड करता है, जो हमारी किडनी जो है उसमें जो है हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट को ख़त्म करने से जो है वो महफूज रखता है। तो पेरिटोनियल डायलिसिस जो है बिल्कुल उसी तरह सेम फंक्शन पर जो है काम करती है जिस तरह हेल्दी किडनी करती है। डायलिसिंग फ्लूइड जो है ये सारी जो है रिक्वायरमेंट हमारी बॉडी की, जिस तरह के अमाइनो एसिड, ग्लूकोज, वाटर, ये सारे जो है हमारी बॉडी को प्रोवाइड करता है। और ये साइमल्टेनियसली वर्क नहीं करते, बल्कि हम एक जो है दफ़ा बाइंड कर देते हैं वेस्ट बॉक्स को और दूसरी दफ़ा हम डायलिसिंग फ्लूइड को जो है बाइंड कर देते हैं ताकि दोनों अपने फंक्शन जो है परफॉर्म कर सकें। जबकि डायलिसिंग फ्लूइड जो है ये सेवरल टाइम जो है डे में परफॉर्म किया जाता है और डायलिसिस बिल्कुल उसी प्रिंसिपल पे जो है काम करता है जिस तरह हेल्दी किडनी करती है for the removal of nitrogenous waste. ये किडनी फेलियर के जो है उसके बाद ये इस्तेमाल होता है और उसे तब तक इस्तेमाल किया जाता है जब तक एक मैचिंग डोनर किडनी पेशेंट को ना मिल जाए। क्योंकि जब एंड स्टेज किडनी आ जाती है जिस जिसे हम यूरीमिया भी कहते हैं, उस स्टेज में सिर्फ हमारे पास यही ऑप्शन रह जाती है कि परमानेंट ट्रीटमेंट के लिए एक पेशेंट को जो है उसकी मैचिंग डोनर किडनी जो है वो प्रोवाइड की जाए सर्जिकल ट्रांसप्लांटेशन के ज़रिए। तो वही हमारे पास एक परमानेंट सोल्यूशन होता है, क्योंकि डायलिसिस हमारे पास जो है ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, ये सिर्फ एक टेम्प्रेरी मेजर है जो हर रोज़ जो है सेवरल टाइम्स जो है परफॉर्म की जाती है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने देखा किडनी की डिजीज़ को और उसके क्योर को, कि किस तरह हम डिफरेंट वेज से जो है किडनी की फंक्शन को परफॉर्म कर सकते हैं जिस तरह एक हेल्दी किडनी परफॉर्म करती है। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर कमेंट में पूछें। मैं फिर बता दी चलूँ कि आप मेरे CHANNEL को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।